नमस्कार में वीर आप देख रहे हैं दा न्यूज नैनेक्स दा न्यूज नैनेक्स में आप सभी का स्वागत है आज है 22 जन्वरी 2020 बिहार की 25 बड़ी और महत्पून खबरों में क्या है दिल्ली के शाहिन वाग में CAA और NRC के खिलाब पिछले एक महिने से ज़ादा समय से परदशन चल रहा है शाहिन वाग में CAA के खिलाब परदशन कर रहे परदशन कारियों ने दिल्ली के उपर राजिपाल के साथ बैठक सफल नहीं होने के बाद भारत बंद करनी की घोशना की है परदसन कारियों ने 29 जनवरी को भारत बंद का आहवान क्या है बिहार की राजनीती में साल 2020 बहुत महत्पून है इसी साल अक्टूबर नमबर में बिहार विधान सवाद चुना भोने है जिसको लेकर RGT ने अभी से अपने CM उमिदवार तेजस्वी यादब को प्रमोट करना शुरू कर दिया है इसको लेकर तेजस्वी के बड़े भाई तेजपरताव यादब ने ट्विट किया है ट्विट में लिखा है कि राज़त मेरी ताकत है, राज़त से ही मेरी पहचान, जन जन के नाएक मेरे पिताजी है, मेरे भग्वान लालू जी के सपनों का विहार बनाने कि लिए आईए एक जूट होकर तेजस्वी को मुख्यमंत्री बनाईए टूट के साथ तेज़ परताब ने एक फोटो भी शेर किया है जिसमें तेज़स्वी यादब मुकुट पहने हुए है और तेज़ परताब यादब बगल में खड़े है फोटो के जड़िये तेज़ परताब ने नया नारा भी दिया है नारा हे लालू जी के विचार को जन जन तक पहुचाना है 2020 में तेज़स्वी को मुखे मंतरी बनाना है बीजेपी MLC टूना जी पांडे के लापाता भाई को हाजीपुर स्टेशन से बरामत किया गया है वहाँ 18 जनवरी को मेरवा में अपने स्कूल से गायब हो गये थे घटना के बाद तूना जी के परिजनों ने अपरहन की असंका जताई थी पतना में चल रही नितिश कबिनेट की बैठक समाप्त हो गयी है कबिनेट में कूल साथ एजंडो पर मुहर लगी है केबिनेट की बैठक में आपदा से निपटने के लिए कंटी जेसी फंड में 150 करोर रुपे की एडवांस निकासी की स्विकृती मिली है पतना के मिजियम के लिए मोडिफिकेशन के लिए 158 कडोड की राशी की स्विकृती दी गई है केबिनेट बैठक में इसके साथ ही कई अहम एजोंडर पर भी मुहर लगी है PMSY11 के तहट अरडिया के सिक्टी में TO5 नेपाज सीमार जाला चोक से राजगीर तक के लिए 37.65 करोर रुपे स्विक्रिती मिली है हिंदी के साहितिक, सांस्कृतिक और बोजिक प्रकल्प पकडंडित जमुई के तत्वा धान में भक्त कभी अरजुन दास की 144 भी जैन्ती आगामी एक फरवरी को मनाए जाएगी इस कारीकर्म को लेकर सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है 11,888 पदों के लिए बिहार में सिफाही बहाली की लिखित परिक्षा पर जारी सस्पेंस खतम होने को है जानकारी के मुताबिक बिहार में सिफाही बहाली की लिखित परिक्षा आठ मार्च को हो सकती है इसके लिए मंगलवार को ग्रीह विभाग ने सभी जीला ध्रिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फेरेंसिंग कर तारिक के बावत चर्चा की हलाकि अभी यह तैन नहीं है कि इसी तारिक पर प्रिक्षा होगी यह तभी संबब है जब 8 मार्च को जीलो में सेंटर उपलब्द होंगे मंगलवार को नीतिस कबिनेट की बैठक में बजट स्यत्र बुलाने का फैसला लिया गया बिहार विधान मंडल का बजट स्यत्र 24 फरवरी से शुरू होगा स्यत्र 24 फरवरी से 31 मार्च तक चलेगा बिहार विधान सभा को लेकर जेडियू लगातार अपना दम खम दिखा रही है अब चुनाब को लेकर जेडियू नेताओं को ट्रेनिंग दी जाएगी 28 जनबडी को पटना के सीम आवास एक आने मर्ग में सीम नितिस कुमार खुद ट्रेनिंग देंगे बिहार पुलिस की ओर से गाउं की समस्यां और मामलों के निप्टारे को लेकर पुलिस आपके द्वारा कारिकरम की शुरूरात की जाएगी इसके तहत शेत के थानेदार सप्ता हमें एक दिन गाउं में समय बिताएंगे और गाउं के चौपाल पर बैट कर ग्रामीनों की समस्यां सुनने के साथ मामलों का निश्पादन करेंगे यहाँ बात पुलिस महानिदेशक गुपतेशवर पांडे ने भागलपूर में कही है लगातार विरोज के बीच सुप्रीम कोट में विवादा अस्पत नागरिकता संसोधन अधिनियम की समवेधानिक वेधदा को चुनोती देने वाली 130 याचिकाओं पर सुनवाई होगी सी जे आई एस ए बोबडे जस्टिस संजीब खन्ना और जस्टिस एस अब्दूल नजीर की बेच सुनवाई करेगी पुरे बिहार की दवा दुकाने आज से तीन दिनों तक बंद रहेगी बिहार केमिस्ट एंड ड्रेगिस्ट एसोशियेशन ने 22-24 जनवरी तक राजब्यापी बंद बुलाया है बंद से सरकारी और नीजी अस्पतालों की दुकानों को मुक्त रखा गया है उई एमेजेंसी दवाओं की बिकड़ी खुली रहेगी बिहार में आईशमान भारत प्रधन मंतरी जन आरिक योजना की खामियों को जल्द दूर कर लिया जाएगा मुख्य मंतरी नितिश कुमार ने आज स्वास्त बिभाक की चमिक्षा के दोरान आईशमान भारत योजना को वेवाहरिक बनानी की बात कही है एक सभा को संभोधित करते हुए CPI नेता कनहिया कुमार ने मंच से आजादी वाला गाना गाने लगे कनहिया के आजादी सोंग सुन हजारू महिलाई भी साथ देने लगी और महिलाई भी आजादी मांगने लगी इसको लेकर जमकर नाडे भी लगाए गए जाप संग्रक्षक पपु यादब और उनकी पतनी रंजिता रंजन लगातार नागडिकता संसोंधन कानून को काला कानून बता रहे हैं सभा को संभोधित करते हुए CPI यादब ने कहा कि राम को समझने की जरूरत है उन्होंने कहा कि जनता विरोधी कानून लाने से पहले इसलाम से लेकर गुरु नानक को तो समझने की जरूरत है उन्होंने कहा कि रामाइन को लिखने वाले वालमिकी भी एक दलित ही थे पपु यादम ने कहा कि इस देश में 26 करोड से ज़्यादा मुसलमान है वे सभी हिंदुस्तान से मोहबत करते हैं पुर्व सांसद रंजिता रंजन ने कहा कि दलितों और गड़ीबों को सताया जा रहा है उन्होंने पूछा कि असम से निकाले गए 19 लाग कहां जाएंगे विहारपूर्णिया सीमा से सटे टिकापटी और कुरसेला थाना की सीमा पर एक सड़क निर्मान कमपनी के मेनेजर से अपराधियों ने पिस्तोल की नोक पर करीब 10 हजार रूपिय छिल लिया घटना भैदयया टोला की है पिडित मेनेजर का नाम अरविंद कुमार बताया अरविंद कुरसिला की ओर से रोड निर्मान समागडी से भरा ट्रेक्टर टेलर लेकर टिकापटी थाना शेत से बगवा गाउं की ओर जा रहा था पुलीस पिडित मेनेजर से पुष्टास कर रही है शराब कसकडी के आरोप में एक शिक्षक को पुलीस ने खदर कर ग्रफ शराब थी शराप के सांथ प्रकास चोधरी नामक व्यक्ति ग्रफतार किया गया प्रकास चोधरी ने शिक्षक के बारे में बताया इधर पुलीस ने बताया कि 3 लोगों के विरूद मामला दर्ध किया गया है तिसरे की तलाश जाड़ी है यह थी बिहार की बड़ी और से देख रहे हैं तो हमारा यूटूब चैनल दन्यूज नानेक्स को सब्सक्राइब करें